काफी सारे SMPS में temperature को monitor करने के लिए इस तरह का thermocouple लगा हुआ रहता है यह NO या NC type का होता है NO NC का मतलब हुआ कि अगर temperature जब ज़्यादा हो जाएगा तो उस condition में इसके दोनो terminal short हो जाएगे और NC का मतलब होता है कि जैसे ही temperature ज़्यादा होगा तो इसका दोनो terminal open हो जाता है इसको check करने के लिए multimeter को continuity range पे रखिए और दोनो probe को आप दोनो wire के साथ connect कर दीजिए अगर वो NO होगा तो यहाँ कोई beep नहीं आएगा अगर NC होगा तो beep आएगा अब हम लोग इसके temperature को increase करेंगे तो उसके लिए आप कोई साभी soldering iron का या hot air station का use कर सकते हो तो दोस्तों यह वीडियो को कैसा लगा है प्लीज कमेंट करके बताईएगा thank you for watching